नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूं। कैसे हैं आप लोग? लेकिन सबसे पहले बिलीव इन कर्मा। हाँ जी, कमेंट्स में जाके जय माता दी जरूर लिखिए। बहुत खास वीडियो है आज की। लेकिन सबसे पहले, जब मैंने गांधी को 500 के नोट में पाया, जब मैंने गांधी को 500 के नोट में पाया तो मेरा सिर चकराया। मैंने कहा, वाह गांधी, क्या चली तुम्हारी चाल, आधी जिंदगी बिताई तुमने लंगोट में और पहुंच गए अब सीधा तुम 500 और 2000 के नोट में। सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। कैसे हैं आप लोग? ये किस्मत की बात है, किसी को जीते जी मिलता है, किसी को मरने के बाद मिलता है। भले ही गांधी जी आज हमारे साथ नहीं है, लेकिन ऐसा शख्स जो अहिंसा का पुजारी था, वो हिंसा की सबसे बड़ी चीज के अंदर सबसे पहले दिखाई देता है। विचित्र बात नहीं है, है तो सही। आप लोग कैसे हैं? कमेंट्स में जय माता दी जरूर लिखिए। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन थोड़े से प्रेशर में हूँ, बड़ी परेशान भी हूँ, झूठ नहीं बोलूंगी आपसे। ये आजकल लगातार माओ के फ़ोन आए जा रहे हैं, बच्चे स्कूल जाने के लिए तैयार नहीं हैं, बच्चे बोर्ड का एग्ज़ाम देने के लिए तैयार नहीं हैं, तो दादा दादी बच्चों को स्कूल भेजने के लिए तैयार नहीं है। घर के कुछ लोगों का कहना है कि एक साल घर बिठा लो, बोर्ड का एग्ज़ाम मत दो। घर के अंदर कलेश हो रहा है, लेकिन सीबीएसई वालों को घर के हालात और बच्चों की मानसिक परेशानी बिल्कुल भी नजर नहीं आ रही। हालात मेरे घर में भी कुछ ऐसे ही हैं। मैं देव को स्कूल भी भेजना चाहती हूँ और माता रानी पे पूरा विश्वास भी है, कोरोना से डरने की बात भी नहीं है, कर भला तो हो भला, ये भी मैं मानती हूँ। लेकिन प्रॉब्लम पता है क्या है? प्रॉब्लम यह है कि एग्ज़ाम बच्चों के नहीं हो रहे, हमारे हो रहे हैं। मेरे को तो अपने खुद के भी टेंथ के एग्ज़ाम का इतना प्रेशर नहीं था जितना इस लड़के ने मुझे टेंथ के एग्ज़ाम का बना रखा है। हाय हाय, क्या ही बताऊँ आपको मैं, मतलब बोर्ड मम्मा बोर्ड मम्मा बोर्ड, और उससे ज़्यादा ना पूरे अब टाइम कम है, जून में एग्ज़ाम है, अभी प्री बोर्ड भी चल रहे हैं जैसा कि आपको पता है। बहुत ही बुरा हाल है भाई, पूछो ही मत। और अगर आप में से कुछ माएँ मेरे वाले हालात से गुजर रही हैं तो वो मेरे इस दर्द को बहुत अच्छे से समझ रही होंगी। ये तो रब का शुक्र है कि बीच में बसंत पंचमी आ रही है, बसंत पंचमी आ रही है तो हम उसमें कुछ ऐसे जादुई उपाय कर सकते हैं जिससे बच्चों का कुछ भला हो। देखिए, बच्चे पास तो पढ़ाई करने से ही होंगे, ये तो बहुत ही बशर्ते आपको समझनी होगी बात, लेकिन मनोबल ज़रूर बढ़ा देता है माँ का आशीर्वाद, मनोबल ज़रूर बढ़ा देता है, हिम्मत ज़रूर बढ़ा देता है, क्योंकि कुछ सब्जेक्ट हर बच्चे की कुछ कमी होती है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि मैथ्स देव की बहुत बड़ी कमी है, लेकिन वो खुश भी है क्योंकि इस बार मैथ्स का एग्जाम देने के बाद वो कोई साइंस वाइंस लेने वाला नहीं है। वो उन बच्चों में से है जिससे वो इसलिए खुश नहीं है कि वो गॉड, वो he is going to be pass tenth, वो इसलिए बहुत खुश है क्योंकि इसके बाद उसे मैथ्स नहीं पढ़नी, वो हिस्ट्री लेने वाला है। खैर मैंने भी हिस्ट्री ली थी, हिस्ट्री मेरा फेवरेट सब्जेक्ट था और मैं मानती हूँ जीनियस स्मार्ट लोगों को हिस्ट्री समझ में आती है। मजाक है कि अपने देश की हिस्ट्री को पढ़ना। कुछ लोग ऐसे हैं बच्चे जो हिस्ट्री के नाम से डरते हैं और हिस्ट्री क्लास में सो जाते हैं। मेरे तो पूरे बटा पूरे नंबर आते थे हिस्ट्री में, मुझे इतना मज़ा आता था। शायद इसीलिए मैं ज्योतिष बन गई और जुड़ गई इसमें, क्योंकि मुझे जानना है अपनी भारतीय सभ्यता संस्कृति को, अपने कल्चर को, अपनी चीज़ों को, वो लोग क्या करते थे, हमारे बुजुर्ग कैसे थे, उनमें क्या खासियत थी, क्या बात थी उनके अंदर ऐसी, क्यों हमारी सभ्यता सबसे पुरानी सभ्यता है, क्यों हमारी सभ्यता सबसे पहली सभ्यता है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, यू आर द बेस्ट. आप लोग बहुत अच्छे हैं। कमेंट्स में जय माता दी लिखकर माँ के जयकारे जरूर कीजिए। आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में चीनी के उपाय बताने वाली हूँ। चीनी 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 का मैं पिक्चर देखी आपने? नहीं देखी तो देखिएगा कि इंसान में भी चीनी होती है, वो भी कम और ज़्यादा होती है। होता नहीं है, आप कहते हैं मेरे हस्बैंड बहुत अच्छे हैं, मुझसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन मैम ये ना थोड़ा मीठा नहीं बोलते, ये बहुत केयरिंग है, हमें किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है घर में, लेकिन ये ना नौकरों से अच्छे से बात नहीं करते। तो चीनी कम है, चीनी कम है, थोड़ी थोड़ी तुझ में सनम, है ना। तो अगर आपके सनम में भी चीनी थोड़ी सी कम है तो वो मिठास आप ला सकती हैं। हो सकता है वो चीनी आपके लिए कम हो, हो सकता है वो चीनी दोस्तों के लिए कम हो, हो सकता है वो चीनी समाज के लिए कम हो, हो सकता है वो चीनी माता पिता के लिए कम हो। चीनी जहां भी कम है, सामने वाले इंसान को यह एहसास जरूर दिलाइए। और चलिए, अपनी तो बीत गई जो बात गई, लेकिन अगर हमारी अगली जनरेशन के अंदर चीनी कम है तो यहाँ बच्चों को बताना ज़रूरी है कि मिठास कितनी ज़रूरी है। हाँ जी सर, प्लीज़, तहे दिल से शुक्रिया, थैंक यू सर, वेलकम, हाँ जी ज़रूर, जी जी जी, हाँ हाँ। ओए होए, किसी को बोलते हुए देखो शहद घुल जाता है, क्या ही बताऊं। दिल करता है दस आदमियों के काम छोड़कर इस शख्स का काम पहले कर दिया जाए। ओए क्या कर रहा है, तेरे बाप का ना करूं, पहले मेरा काम कर। ऐसे बंदे को तो लगता है जा तुझसे जो कर सकता है कर। यानी कि ज़बान में मिठास होनी कितनी ज़रूरी है। आप प्लीज़ झुककर प्यार से रिक्वेस्ट कर कर हाँ जी और तारीफ़ें कर कर किसी से वो करवा सकते हैं जो बड़ी बड़ी सेनाएं भी नहीं करा सकती, यकीन मानिए। लेकिन मुझे ना थोड़ा सा दुख भी है, जो माहौल ऐसा क्रिएट हो रहा है, जैसे कि किसान बॉर्डर पर हैं, बड़ा तकलीफ़ हो रही है। आज की बात कर लूँ मैं, क्योंकि वीडियो पता नहीं आप कब देखें, जब तक किसान उठ चुके हों आप ये वीडियो तब देखें। हालांकि किसानों का जो चीज़ हो रही है, मुझे लग रहा है कि ये अच्छा नहीं हो रहा देश के लिए। वो तो खैर आप भी मानेंगे ये बात, किसानों के लिए भी अच्छा नहीं है, सरकार के लिए भी अच्छा नहीं है, और भारत की एक इमेज जो और देशों में पड़ रही है वो भी कुछ अच्छी सी नहीं है, धुंधली धुंधली सी हो रही है। तो झगड़े तो ख़त्म होने चाहिए। जब ज़िंदगी साथ ही बितानी है, भारत में ही बितानी है, इस सरकार के साथ ही बितानी है, तो कोई बीच का रास्ता ढूंढते हैं ना, मिलकर बात करते हैं, आराम से रहते हैं, तो मुझे लगता है वो ज़्यादा बेहतर होता है। मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूं, आप बस आ, कोशिश कीजिए कि दुआ करें, दुआ देश के लिए भी करें, दुनिया के लिए भी करें, क्योंकि दुआओं की हमें बहुत ज़रूरत है। आज की बात की जाए तो आज 24 जनवरी है और आज एकादशी है, मेरा आज एकादशी का व्रत है। आज मैं पूरा दिन आपके लिए शूट करने वाली हूँ, शाम को जाके फिर मैं साबूदाने से अपना व्रत खोलूंगी। तो ये वीडियो मैं आपके साथ 24 जनवरी को शूट कर रही हूँ और आज हम चीनी की बात करेंगे।
चीनी का ग्रहों के साथ एक खास कनेक्शन है। सबसे पहले सरकारी नौकरी की बात करते हैं, क्योंकि आपने वॉइस मैसेजेस में सुना ना, सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी, तो भैया मैंने सोचा है कि जो भी विषय बनाओ उसमें सबसे पहला उपाय सरकारी नौकरी का ही बता दो। तो भैया अगर आप भी सरकारी नौकरी के दीवाने हैं तो इस वीडियो को टिल एंड तक देखें, प्लस मेरी आने वाली सभी वीडियो को देखें जिसमें मैं सरकारी नौकरी का एक, एक छोटा सा टॉपिक जरूर लूंगी। सूर्य को अगर आपको मजबूत करना है तो चीनी आपके बहुत काम आ सकती है। जैसे कि आप तांबे का लोटा लें, उसमें जल भरें, चीनी के कुछ दाने डालें और सूर्य देवता की तरफ देखकर आई कांटेक्ट कर कर सूर्य को जल दें, अर्घ दें, तो आपका सूर्य मजबूत होता है और सूर्य मजबूत होते ही सरकारी नौकरी के आप करीब आते हैं। किसी जरूरी काम पर अगर आपको बाहर जाना है और वो काम बेटी का विवाह हो सकता है, वो काम नया घर खरीदना हो सकता है, कोर्ट कचहरी का हो सकता है, कॉन्ट्रैक्ट का हो सकता है, आपका इंटरव्यू हो सकता है, कुछ भी, वह फिलहाल कहिए कि आपका कोई भी काम है, तो आप तांबे के लोटे में जल भरकर उसमें आधा मुट्ठी जो आपके हाथ में आ जाए, आपकी मुट्ठी में आ जाए, मुट्ठी चीनी डालकर अपने घर की रसोई में रख जाइए। उसे आने के बाद करेंगे क्या करेंगे, पर आप काम पर निकल जाइए। निश्चित ही आप जिस काम पर जा रहे हैं उसमें आपको सक्सेस मिलेगी। प्लस आने के बाद उस जल को किसी पेड़ के नीचे डाल दीजिए, वो पेड़ कोई भी हो सकता है, गमला भी हो सकता है। चीनी मिलाकर अगर आप अपने घर से एक गिलास पानी पीकर निकलें तो आपकी बॉडी जो कि 70% पानी से बनी हुई है, पानी पीकर घर से निकलने से एनर्जेटिक रहती है। पानी जैसे आपको खाना खाकर या नाश्ता कर कर पेट्रोल मिल जाता है, बिल्कुल वैसे ही चीनी या पानी का एक गिलास हम पीते हैं तो हमारी बॉडी को भी एनर्जी मिल जाती है। अब आप कहेंगे राखी जी आप कैसी बातें करनी है, रोज हम ऑफिस जाएं तो एक गिलास पानी पीकर जाएं, चलो ये तो ठीक है, लेकिन उसमें चीनी डालकर जाएं तो हमें तो शुगर है, ये है, वो है, मोटे हो जाएंगे। तो भाई मैंने कब आपसे कहा कि उसमें एक चम्मच डालिए। घर से बाहर निकलने से पहले एक गिलास पानी पत्नी से, जो भी आपके घर में है, माँ, बहन, भाभी, उनसे मांगिए, उसमें दो, दो दाने, मात्र दो दाने चीनी के डालिए और वो मीठा जल पीकर घर से मधुर आ, वो एनर्जीज लेकर और मीठे मीठे होकर घर से निकलिए और मीठे मीठे होकर लौट कर आइए विद अ गुड न्यूज़। राहु पर चीनी का बहुत ही जबरदस्त असर है। अगर राहु की महादशा, अंतरदशा या प्रत्यंतरदशा से आप गुजर रहे हैं तो इस उपाय को जरूर करें। काले आपको करना क्या है कि अगर आपको अपना राहु सही करना है तो किसी भी शनिवार वाले दिन एक काले रंग का कपड़ा लें और उसके अंदर सवा किलो चीनी डालकर इसे पीपल के पेड़ पर शनिवार वाले दिन रखकर आ जाएं और इसे रखने से पहले अपने सर पे से एंटी क्लॉकवाइज सात बार जरूर घुमा लीजिएगा, तब रखकर आइएगा, इससे भी आपका राहु शांत होगा। शनि को अगर आपको शांत करना है तो पीपल के पेड़ पर चीनी मिश्रित पानी डालकर अर्पण करने से आपका शनि भी शांत होता है। और ऐसा व्यक्ति जो पीपल के पेड़ पर चीनी वाला पानी अर्पण करते हैं वो कभी गरीब नहीं हो सकते, कभी दरिद्र नहीं हो सकते, उनके घर से कभी लक्ष्मी रूठ कर जा नहीं सकती। अगर आपका पितृदोष है और वो पितृदोष खत्म नहीं हो रहा और आपको उसे खत्म करना है तो आप कौओं को दही में चीनी मिलाकर हर रोज़ खिलाना शुरू कर दीजिए, इससे आपका शुक्र ग्रह भी अच्छा होता है और पितृदोष भी खत्म होता है। और it is not possible to do every day, तो कम से कम आप इस उपाय को अमावस के अमावस ज़रूर करें, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा और काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगर आप बीमार हैं और बीमारी लंबे समय से आपको छोड़ ही नहीं रही है, तो शिवलिंग पर पानी, दूध, काले तिल और चीनी एक लोटे में मिलाकर, ये सब स्टील के लोटे में या चांदी के लोटे में मिलाकर अर्पण करना शुरू कर दीजिए। आपको तीन दिन के अंदर अपनी सेहत ऐसे स्ट्रक खड़ी हुई दिखाई देगी। आपको लगेगा जैसे ओए होए अब दवाइयाँ लगने लगी हैं, अब जान में जान आई है, जैसे एंटीबायोटिक अब मुझे सही कर रही हैं। और ये उपाय वो लोग भी करें जिनको अकाल मृत्यु का भय है कि मेरी मृत्यु हो सकती है, मुझे डर लग रहा है, मुझे घबराहट हो रही है। अगर आपको अपना शुक्र ग्रह को मजबूत करना है तो आपको चीनी मिले हुए पानी से स्नान करना चाहिए। अब, अब फिर आप वही बात कहेंगे, अब मैं इतना चीनी डालने को नहीं कह रही हूँ कि पानी मिश्रित हो जाए, दो बूंद डाल लीजिए, दो बूंद पानी डालकर आप चीनी, उसके बाद उसमें स्नान कीजिए, then you feel very good and excellent. चीनी की एक खासियत और है, अगर आपको बहुत अपार धन चाहिए, अगर आपको कृष्ण जी की सेवा और भक्ति चाहिए और आपको बच्चा चाहिए और आपके बच्चा नहीं हो रहा, बच्चे में भी आपको बेटा ही चाहिए, या आपका बच्चा है लेकिन वो आपकी बात नहीं सुन रहा और एक ऐसे पथ पर, एक ऐसे रास्ते पर चला गया जिसे पकड़ के वापस लाना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, तो मैं हूं ना, क्यों घबरा रहे आप? आप पांच मुट्ठी चावल लीजिए और एक बर्तन में डालिए, पांच मुट्ठी चीनी लीजिए और एक बर्तन में डालिए, ठीक है। उसके अंदर एक चम्मच घी डालिए, इन सबको पानी मिलाकर गैस पर रख दीजिए। जब चावल पक जाएं इसे उतारिए, उतार कर इसे अखबार में फैला दीजिए या एक प्लेन पेपर में फैला दीजिए, क्योंकि अखबार की जो इंक होती है अगर वो गाय खाएगी तो उससे उसकी तबीयत खराब हो सकती है। तो आप चार्ट पेपर, प्लेन पेपर कुछ भी ले लें, या आपके घर में कोई प्लास्टिक का बर्तन है वो ले लें, या मिट्टी का बर्तन ले लें और उसमें फैलाकर उसको पूरा ठंडा कीजिए, क्योंकि गाय का मुंह नहीं जलना चाहिए। और आप इसे शुक्रवार के शुक्रवार गऊ को खिलाना शुरू कर दें। चलिए चार शुक्रवार मत करिए, केवल एक शुक्रवार ऐसा कर लीजिए and see the change in your life. आपकी लाइफ के अंदर सबसे पहले तो संतान प्राप्ति हो जाएगी, बेटा या बेटी जो चाहिए। और आपका बच्चा अगर आपकी सुन नहीं रहा, आपसे दूर है, घर छोड़कर चला गया या उसका विदेश जाने का सपना पूरा नहीं हो रहा, तो वो पूरा हो जाएगा। जिस भी मनोकामना को अपने दिल में रखकर आप करेंगे, चीनी आपकी जिंदगी बदल देगी। चीनी के ये जादुई उपाय आपको अपनों के करीब ले आए। तो आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। फाइव मिनट स्टोरीज पर जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। प्लस बेहद ज़्यादा ज़रूरी है इंस्टा पर और फेसबुक पेज पर मुझे फॉलो करना, जहाँ डिफरेंट रेमेडीज़ आपको मिल रही है। लेकिन आपसे एक बात कहूँ, आप खुश रहें, मस्त रहें, बिंदास रहें, जो पल आपको मिल रहा है उसे मुस्कुरा कर बिताएं। आप मेरे कहने पर एक छोटा सा आज चीनी का उपाय कर लें, सिर्फ हर किसी के नाम के आगे जी लगाना शुरू कर दीजिए। आप बॉस बन जाएंगे, आपकी तारीफ़ें होंगी, आपका व्यवहार, आपका, आपकी जो पर्सनैलिटी है निखर कर इतनी अच्छी आएगी। आप हर किसी के आगे जी लगाना शुरू कर दीजिए, चाहे वो आपसे उम्र में छोटा है, चाहे वो आप में उम्र से बड़ा है। जी, सिर्फ जी, इज्जत दीजिए, इज्जत मिलेगी। हाँ जी, कहिए जी, बैठिए जी, बोलिए जी, कैसे हैं जी, आप चाय पियेंगे जी, आप मेरा यूट्यूब देखेंगे जी, क्या आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे जी? प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। फिलहाल दीजिए इजाज़त जी, जय माता दी जी। जीवन में है समस्या, नहीं मिल रहा तकलीफों से छुटकारा, नहीं मिल रही मनचाही नौकरी, टूट गया है विश्वास, सांस से आपकी बिल्कुल नहीं बनती और खत्म हो गई है आस, भगवान से आपका विश्वास उठ चुका है। टैरो के 78 कार्ड खोलेंगे भविष्य का राज। सरकारी नौकरी से हैं आप कोसों दूर, कुंडली जगाएगी कुंडली जागरण, कुंडली बताएगी आपका भविष्य। ऊपर से ये जादुई हवाएं, ऊपरी हवाएं, जादू टोना तंत्र विद्याएं, पति पत्नी और वो करना होगा खुद पर विश्वास। दीजिए मुझे भी एक मौका, अपनी कुंडली दिखाइए, टैरो कराइए, लेकिन अपनी जिंदगी को जल्द बदलवाइए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप मुझसे बात कीजिए, फ़ोन कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, आपकी ज़िंदगी के अंदर आएगा ज़बरदस्त बदलाव।